बुलेट जैसी मजबूत इंजन और दमदार बिल्ड क्वालिटी के साथ लाउंच हुई Hero Company की नई Hero Splendr Plus भाइक भारत में सबसे ज़्यादा बिखने वाली Hero Company की Hero Splendr Plus एक लाग रुपे के अंदर आपको क्यमत में मिल जाती है लेकिन जिसमें आपको सो सी सी सेग्मेंट का इंजन और 80-90 के MPL का माइलेज देखने के लिए मिल जाता है इस बाइक की सस्ती कीमत और इसके लंबे माइलेज के कारण Hero Splendr Plus भारत में सबसे ज़्यादा बिखने वाली Hero Splendr Plus की सफलता पूरवक बाइक है Hero Company ने मार्केट में नई Hero Splendr Plus भाइक लॉंच की है इस बाइक में आपको मार्केट में उपस्तित बुलेट जैसे सामान के मजबूत इंजन मिलने वाला है जिस वज़े से इस बाइक की परफॉमेंस काफी अच्छी होगी और इस बाइक की बिल्ड क्वाल्टी काफी ज़्यादा मजबूत होगी आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ Hero Splendr Plus भाइक की पूंट जानकारी बुलिड जैसी मजबूत इंजन और दमदार बिल्ड क्वाल्टी के साथ लौंच हुई Hero Company की नई Hero Splendr Plus भाइक अगर New Hero Splendr Plus के माईलेज की बात करें तो Hero Company की नई Hero Splendr Plus भाइक आपको एक लिटर पैटरोल में लगबग 80-90 किलोमेटर का लंबा माईलेज दे सकती है और इस बाइक को लंबे सफर के लिए बनाया गया है जिस वज़े से इस बाइक में आपको 9.8 लिटर की बड़ी फ्यूल टंकी देखने को मिलती है जिसमें एक लिटर पैटरोल डालने पर इस बाइक में उपस्ति 100cc सेग्मेंट का इंजन आपको 80-90 किलोमेंटर का माईलेज अराम से दे देता है हिरो कमपनी दुवारा लॉंच की गई नई हिरो स्पिलेंडर प्लेस बाइक में आपको 100cc सेग्मेंट की तरह 97cc का सिंगल सिलेंडर 4 इंजन दिया गया है ये एंजन एक SI इंजन है जो 4 गेर बॉक्स के साथ बाइक में आता है ये एंजन आपको 8.2 PS की पावर के साथ 8.5 NM का टॉक जनेरेट करने में शक्षम है 97cc का ये एंजन आपको काफी अच्छी परफॉमेंस देता है जिस वज़े से ये बाइक आपको 90 किलोमेटर पिरती घंटे की रफतार दे देती है फीचर्स के मामले में Hero Company की नई Hero Splinter Plus बाइक काफी बहतरीन होगी इस बाइक में आपको साईर स्टेंड इंडिकेटर, डिस्पले डिजटल, इंस्टूमेन कंसॉल, डिजटल स्पीडोमेटर, डिजटल टैकोमेटर, डिजटल ओडिमेटर, LED लाइट, LED हैडलाइट, सस्पेंशन सिस्टम, टर्न बाइट, टर्न सिंगल लैम, जिससे कई वहीं इस बाइक में टॉप एरिंट की एक शोरोम कीमत आपको 90,000 रुपए के आसपास देखने के लिए मिल जाती है, और RTO और इंशुरेंज जिसे घर जोड़कर इस बाइक की ऑन रोड कीमत 1,000 रुपए के आसपास पहुँच जाती है, दोस्तों वीडियो कैसी लगी, कम करके ज़रूर बताएं, चलिए मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जैहिन